कुलदीप यादव की जितनी तारीफ की जाए कपिल पांडे जी वो कम है। जिस तरीके की जीत मिली है, जिस तरीके का जज्बा टीम इंडिया ने दिखाया, 36 रन पर ऑल आउट होने के बाद वहां से टीम इंडिया जिस तरीके से बाउंस बैक उसने किया है, ये पूरी दुनिया में इसकी तारीफ हो रही है।
एकदम आप सही कह रहे हैं कि ये जो मैच इंडिया ने जीता है ऐतिहासिक मैच है। तीस सालों बाद ये गाबा पे जो ये मैच जीता है ये इंडिया की एकजुटता का नतीजा है और इसमें सभी खिलाड़ियों ने शानदार प्रदर्शन किया, खासकर Rishabh Pant, सिराज, शार्दुल ठाकुर, वाशिंगटन सुंदरम और जो पुजारा जिसको हम लोग बहुत लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं, उनकी अहम पारी जो है विकेट पे खड़े होकर खेलना। किसी मैच को, जो टेस्ट मैच को जीतने के लिए बहुत तेज़ पारी की ज़रूरत नहीं होती है, वो एक स्ट्रॉन्ग पारी की ज़रूरत है जो कि ग्रास रूट से उठाई गई होती है, जो बनाई जाती है, जो नींव डाली जाती है, वो पुजारा ने डाला। और उसमें एक जो बहुत ही शानदार बैटिंग की शुभमन गिल ने, और उस यंगस्टर ने दिखा दिया कि हमारे इंडिया का जो जो बैटिंग लाइन है, जो नए बच्चे हैं, जो नए लड़के हैं, वो काफ़ी शानदार बैटिंग कर सकते हैं और जो बॉलर्स हैं वो भी बहुत शानदार बॉलिंग कर सकते हैं। और कुलदीप के लिए मैं ये कहना चाहूँगा कि कुलदीप को भले ही मैचों में मौका नहीं मिला, लेकिन वो जब भी मौका मिलेगा शानदार बॉलिंग करेंगे। और उन्होंने पिछले जो सिडनी में पाँच विकेट लिए थे, लेकिन अभी तक उनको मौका नहीं मिला। और ये एक अच्छी सोच है कि हमारे कोच और हमारे कैप्टन की जब जो खिलाड़ी जिस जगह पे ज़रूरत है वहाँ पे यूज़ किया जाएगा। ये एक इंडिया की एक बहुत बड़ी जीत है जिसमें सभी खिलाड़ियों का एक साहस और साहस का परिचय दिया है।